नमस्कार आप देख रहे हैं खबर मेडिया दोस्तो आप सभी को मैं बताना चाहूंगा कि रिया चकवरती के खिलाब सुसान सिंग राजपूत केस में मिल चुका है एक ऐसा सबूत जिससे देखने के बाद तो खुद CBI के भी होस उड़े हुए हैं तो वो कौन सा सबूत मिल गया है जिसके बाद तो दोस्तों मानो CBI के भी तोते उड़े हुए हैं और CBI को भी ये पता चल चुका है कि सुसान सिंग राजपूत केस में कितनी बड़ी राजनिती खेली गई है इसलिए आप सभी हमारी से वीडियो को अंतक देखेगा दोस्तों यकीर मानिये बेहदी बड़ी और खास खबर है अगर आप इस खबर को सुनेंगे तो आप सभी को ऐसा लगेगा कि मानो आप सुसान सिंग राजपूत केस में वो दिन दूर नहीं जब सुसान सिंग राजपूत को इंसाफ मिलेगा और सुसान सिंग राजपूत को खतम करने वाले जेल के पीछे होंगे तो बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखेगा दोस्तों बेहदी काम की खबर है जी हाँ आपको बता दे सुसान सिंग राजपूत केस में सीवियाई की टीम लागतार चानबीन कर रही और उसके बाद सीवियाई की टीम जब अपने जाच को बिल्कुल चरम पर पहुचा चुकी थी जहां पर सीवियाई को ये लग रहा था कि सॉल भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है उस टाइम पर सीवियाई ने सुचा कि क्यो ना रिया चकवरती के घर पर जाकर एक वार फिर से जाच की जाए और पता करने की कोशिस की जाए कि क्या रिया चकवरती ही वो मुझरिम है जिसने सुसान सिंग राजपूत को खतम किया या फिर रिया चकवरती ही वो मुझरिम है यकिन मानिया आप सुनेंगे तो दंग रह जाएंगे जी हाँ आपको बता दे CBI की टीम ने जब इस जांच को दोस्तो चरम पर पहुचा दिया और वहाँ से CBI ने गवार फिर से इसको जांच करना सुरू किया तो वहाँ पर CBI को पता चला कि रिया चकावरती के खिलाप आज भी कुछ ऐसे सबूत मौजूद हैं जिससे सीधे सीधे रिया चकावरती जेल जा सकती है जी हाँ पहले तो कुछ ड्रक्स से रिलेटेड सबूत मिले हैं इसका मतलब यह है दोस्तो कि रिया चकावरती ने कुछ ड्रक्स पैडलर को यह तक कहा होगा कि सुसान सिंग राजपुत को वह सीधे जाकर के ड्रक्स की डिलेवरी करें और ये भी ना बताये कि किसी चीज में मिला करके ड्रक्स दे और बताये ना कि उसमें ड्रक्स है तो यहाँ पर एक बात तो साफ है दोस्तों कि CBI को RIA Čकावर्ती के खिलाब बहुत बड़ी सबुत मिले है इसके अलावाई एक और जो बड़ा सबूत मिला है दोस्तों वो यह है कि रिया चकवर्थी के फोन पर कुछ ऐसे लोगों से बात हुई है जो कि पूरी तरह से संदिकत है इसका मतलब यह है कि रिया चकवर्थी कुछ ऐसे लोगों के कॉंटेक्ट में थी तो काम ही था एक इसका मतलब यह है कि अब रिया चकवर्थी जेल जाने वाली है और वो फिर से दिन आने वाला है जब रिया चकवर्थी आप सभी को जेल के पीछे ना सिरफ दिखेगी बलकि रोती हुई दिखेगी तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद